नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को पता होगा मैंने फाइनली iPhone खरीद लिया है। आप ये देख सकती हैं, ये iPhone मैंने खरीदा है दो दिन पहले और दो दिन से मैं इसे इस्तेमाल कर रहा हूं। तो आप लोगों को आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप लोगों को iPhone खरीदना चाहिए या नहीं, ये पैसा वसूल है या पैसा बर्बाद करने वाली चीज़ है। क्योंकि बहुत सारी कहानियां आपने YouTube पे सुनी होंगी, बहुत सारे लोगों के मुंह से सुना होगा कि iPhone एक तो आता बहुत महंगा है, उसके बाद इसके रेगुलर खर्चे भी बहुत ही ज़्यादा हैं, इसलिए इसे हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। तो क्या ऐसी इसके अंदर खासियत है? दो दिन से रेगुलर मैं यूज कर रहा हूँ, एक एक फीचर को सम, समझाए मैंने इसके अंदर और एक एक चीज़ को ट्राई किया है और दो दिन के ही अंदर मेरे को सब कुछ समझ में आ गया कि ये फ़ायदे की चीज़ है या घाटे की चीज़ है। सबसे पहले बात करते हैं कि ये कौन सा iPhone है। तो दोस्तों ये है iPhone 12 और मैंने वाइट कलर में ख़रीदा था क्योंकि मेरे को दो ही कलर पसंद है iPhone में, एक तो वाइट कलर पसंद है, दूसरा गोल्डन कलर पसंद है। तो गोल्डन वाला मुझे मिला नहीं था तो मैंने वाइट ख़रीदा। आप कहोगे कि ये 12 आपने क्यों ख़रीदा, अब तो 14 प्रो मैक्स चल रहा है, क्योंकि वो मेरे बजट से बाहर था, ये बजट के अंदर था, इसलिए मैंने ये ख़रीदा था। बाकी का अब भाई बात करते हैं ये फ़ोन क्यों ख़रीदा है, ये फ़ायदेमंद है या मैंने पैसे बर्बाद कर लिए, उसके बारे में। तो दोस्तों सबसे पहली चीज़ आप लोगों को पता होगा, हम यूट्यूबर हैं, हमें वीडियो बनानी होती है और वीडियो बनाने के लिए सबसे ज़रूरी है अच्छा कैमरा। तो हर जगह कैमरा तो लेके जा नहीं सकते, आप घूमने जा रही हो तो वहाँ पे कैमरा अलाउ नहीं होते, लेकिन फ़ोन अलाउ होते हैं, लेकिन वहाँ पे हमें वीडियो बनानी है, ब्लॉग बनानी है, तो उसके लिए iPhone सबसे बढ़िया रहता है, यानी कि iPhone का कैमरा क्वालिटी बहुत ही अच्छी रहती है। और दूसरी चीज़ लुक इसका बहुत शानदार है, आप खुद देखिए इतना स्मूथ है, मतलब बहुत ही शानदार प्रीमियम वाली फीलिंग आती है। इसे लेके कहीं पे भी खड़े होंगे तो एक प्रीमियम वाली फीलिंग आती है, अमीरों वाली फीलिंग आती है। साथ ही साथ कैमरा क्वालिटी बहुत अच्छी है। जैसे अभी मैं माइक से रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ, इससे मैं अगर रिकॉर्डिंग करूँगा तो माइक लगाने की भी ज़रूरत नहीं, तो साउंड क्वालिटी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है। अब भाई बात कर लेते हैं रेट की। ये आप लोगों को पड़ेगा साठ से सत्तर हज़ार रुपए के बीच में। उसका चार्जर, स्क्रीन गार्ड, पीछे का कवर, ये सारी चीज़ें खरीदने में चार पाँच हज़ार रुपए का और खर्चा आ जाएगा, तो पिचहत्तर हज़ार रुपए के लगभग आपको ये पड़ेगा। फाइव जी ये सपोर्ट करता है, इसकी कैमरा क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है, बाकी के सारे फीचर भी बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं, बहुत ही ज़्यादा स्मूथ चलता है, बड़े आराम से, कोई हैंग वगैरह करने की कोई समस्या नहीं है, चलाना बहुत ज़्यादा ईजी है। जब मैं स्टार्टिंग में इसे लेके आया था तो मेरे को ये था यार इसमें अलग फीचर है, समझ नहीं आ रहा, ये सारी चीज़ें बहुत कंफ्यूजन थे। लेकिन उसके बाद जब मैं इसे लेके आया, मैंने एक एक फीचर को चेक किया तो मैंने पाया कि यार जो फीचर है वो एंड्रॉयड वाले ही फीचर है। कैसे? क्योंकि एंड्रॉयड में जिन चीज़ों का नाम कुछ और है, iPhone में उन्हीं चीज़ों का नाम कुछ और रख दिया है, बाकी का काम एक, एक जैसा है। जैसे कि आपको पता होगा एंड्रॉयड में प्ले स्टोर होता है ऐप वगैरह डाउनलोड करने के लिए, और इसमें एप्पल स्टोर होता है, बस नाम अलग है, काम एक ही है, दोनों काम एक ही करते हैं। तो ऐसा है कि इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है। इसके अलावा इसमें जो फीचर्स दिए गए हैं वो एडवांस फीचर दिए गए हैं, आप ये देख सकते हैं। तो इसमें बहुत सारे एडवांस फीचर दिए गए हैं। इसकी आप एक चीज़ देखोगे कि ये खर्चे की चीज़ तो है, क्योंकि आप पिचहत्तर हज़ार रुपये खर्च करके ये iPhone लेते हो, इसकी जगह तीस से चालीस हज़ार रुपये में या पच्चीस हज़ार रुपये में आपको अच्छा फ़ोन मिल जाएगा। एंड्रॉयड मोबाइल में देखोगे तो अच्छा फ़ोन मिल जाएगा। लेकिन ब्रांड वैल्यू की बात करें तो ये सबसे बढ़िया है, इसकी ब्रांड वैल्यू बहुत अच्छी है, रीसेल वैल्यू बहुत अच्छी है, और अगर आप अपना रुतबा बनाना चाहते हैं तो उसके लिए तो ये एक नंबर परफेक्ट सेट आप लोगों के लिए होने वाला है। अब भाई बात करते हैं कि ये iPhone या तो ये या कोई भी सीरीज किसको खरीदनी चाहिए। पहली चीज़ मैं आपको सलाह दूंगा कि iPhone 12 से नीचे आप मत जाइए, iPhone 12 से नीचे आपके लिए घाटे का सौदा होगा। 12 लीजिए, 12 प्रो लीजिए, इसके अलावा 13 लीजिए, तो वो आप अपने हिसाब से डिसाइड कर सकते हैं, लेकिन 12 से नीचे मत जाना, वरना बड़ी दिक्कत होगी आप लोगों को। तो 12 से ऊपर लीजिए। अब ये किन लोगों को खरीदना चाहिए दोस्तों? उन लोगों को खरीदना चाहिए जिनका बजट अच्छा है। फाइनेंस वगैरह करा के मत लीजिए, आपका अगर बजट अच्छा है तो ही आप iPhone खरीदिए। आप वो नया iPhone लीजिए, सेकंड हैंड अवॉइड करिए, क्योंकि सेकंड हैंड मार्केट में फेक बहुत मिलते हैं। इसके अलावा बहुत अगर आपको सेकंड हैंड ओरिजिनल मिलता भी है तो बहुत ही ज़्यादा यूज किया हुआ मिलता है, बहुत कंडीशन ख़राब होती है उसकी। तो आप कोशिश करिए कि अगर आपके पास बजट है तो आप नया iPhone ही खरीदें। और ये iPhone उन लोगों को खरीदना चाहिए जिन्हें वीडियो बनानी है, फोटो शूट करनी है, गेमिंग खेलनी है या लोड वाला काम करना है और थोड़ा सा उनकी इनकम भी अच्छी है, तो ऐसे लोगों को खरीदना चाहिए। बाकी का 100 पीस के लिए हर कोई मत खरीदिए, क्योंकि सत्तर पचहत्तर हज़ार रुपये बहुत होते हैं। अगर आपके पास इतना बजट नहीं है, अभी आप जॉब वगैरह नहीं करते और घर वालों पर दबाव बना के आप इसे खरीदते हैं तो कोई भी फ़ायदा नहीं आप लोगों के लिए। तो बाकी का आप लोगों को कैसा लगा ये iPhone, आगे वीडियो वगैरह मैं इसी से बनाऊंगा, क्योंकि इसके लिए मेरे को माइक अलग से ऑर्डर करना पड़ेगा, क्योंकि अब तक मैं कैमरे से और एंड्रॉयड से वीडियो बनाता था तो उसके लिए मेरे पास माइक थे, लेकिन iPhone के लिए मेरे पास माइक नहीं है। तो आज मैं ऑर्डर करूंगा तो 3-4 दिन में माइक आएगा, तो उसके बाद iPhone से वीडियो आएंगी तो आपको पता चल जाएगा कि iPhone की वीडियो क्वालिटी कैसी है। तो दोस्तों आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये iPhone खरीदना हो तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं इसका लिंक दे दूंगा, तो आप लोग खरीद सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। आज की ये वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।